शरीर में जो चीज़ ज़्यादा है वो दिमाग में कम है, जो दिमाग में ज़्यादा है वो शरीर में कम है। जब ये संतुलन बिगड़ता है, जो चीज़ शरीर में ज़्यादा है वो दिमाग में बढ़ने लगती है और जो चीज़ दिमाग में ज़्यादा है वो शरीर में बढ़ने लगती है, तब समस्याएँ पैदा होती है। तब शरीर और दिमाग, दिमाग में कुछ अलग हरकतें होती हैं और शरीर में कुछ अलग हरकतें होती है, तब एंग्जाइटी पैदा होती है। क्या? तब एंग्जाइटी पैदा होती है। समझ रहे? शरीर में जो चीज़ ज़्यादा है वो दिमाग में कम है, जो दिमाग में ज़्यादा है वो शरीर में कम है। क्या क्या समझा? शरीर में जो चीज़ ज़्यादा है वो दिमाग में कम है, जो चीज़ दिमाग में ज़्यादा है वो शरीर में कम है। दिमाग में कौन सी चीज़ ज़्यादा है? दिमाग में मसल्स तो नहीं होते, दिमाग में न्यूरॉन्स है, शरीर में न्यूरॉन्स बिल्कुल नहीं है। शरीर में हड्डियां हैं, मांस है, दिमाग में हड्डियां मांस नहीं होती। अब देखो कमाल क्या, शरीर में जो चीज़ ज़्यादा है वो दिमाग में कम है और जो दिमाग में ज़्यादा है वो शरीर में कम है। यानी हड्डियों में जो ज़्यादा है वो दिमाग में कम है, जो दिमाग के न्यूरॉन्स में ज़्यादा है वो शरीर में कम है। समझ रहे? जो चीज़ हड्डियों में ज़्यादा होगी, हड्डियां जिन चीज़ों से बनी होंगी वो हड्डियों, वो शरीर का हिस्सा है, वो शरीर में ज़्यादा है। जो चीज़ न्यूरॉन्स जिनके बने वो न्यूरॉन्स वो दिमाग का हिस्सा है। जो चीज़ हड्डियों से बनी है, हड्डियां जिन चीज़ों से बनी है, दिमाग उनका उतना ही कम इस्तेमाल करता है। जो चीज़ न्यूरॉन्स, दिमाग का न्यूरॉन्स, दिमाग जिन चीज़ों से ज़्यादा बना है, शरीर उनका कम इस्तेमाल करता है। इसी तरह ये असंतुलन ही दिमाग को शरीर पर ताकत और ताकत शरीर को ताकत, दिमाग को शरीर पर कंट्रोल और शरीर को दिमाग पर कंट्रोल देता है। जब शरीर कमज़ोर पड़ता है तो दिमाग अपनी उसी ताकत का इस्तेमाल करके शरीर को कंट्रोल करता है, और जब दिमाग कमज़ोर होता है तो शरीर अपनी उसी ताकत का इस्तेमाल करके दिमाग को कंट्रोल करता है। शरीर में कैल्शियम ज़्यादा है, दिमाग में कैल्शियम कम है। दिमाग में मैग्नीशियम ज़्यादा है, शरीर में मैग्नीशियम कम है। ये जब संतुलन बिगड़ेगा, शरीर में जब मैग्नीशियम कमी होगी, दिमाग में मैग्नीशियम कमी होगी और कैल्शियम बढ़ता जाएगा, तब तब आईक्यू पावर बढ़ती जाएगी, आईक्यू बढ़ेगी, आईक्यू आईक्यू। लेकिन जब मैग्नीशियम भी बढ़ता जाएगा कैल्शियम के साथ साथ, तब आईक्यू और ईक्यू बढ़ेगी। आईक्यू डिपेंड करती है कैल्शियम पर, ईक्यू डिपेंड करती है मैग्नीशियम पर या फिर पोटेशियम पर। Emotional power, emotional intelligence depend करनी चाहिए मैग्नीशियम पर और पोटेशियम पर। यहाँ पर सोडियम बड़ा अजीब चीज़ है, आशा करता हूँ आपको समझ गया होगा। धन्यवाद। बाकी बताऊँगा बाद में।